Hello Commandos, Welcome to BioMentes Classes Online आज हम देखेंगे Mechanical Properties of Solid याने की Elasticity One Short में Mechanical Properties of Solid याने Elasticity One Short में एक गंटे के अंदर मैं आपको हर वो चीज बताऊंगा जो आपको पता होनी चाहिए Extra बिलकुल नहीं Pure NCRT को Follow करते हुए हम Mechanical Properties of Solid याने Elasticity को खतम करेंगे है ना एक गंटे में ये Complete हो जाएगा शुरू से आकरी तक चलिए स्टार्ट करते हैं Elastic Body, तीन तरह की Body होती है एक Body होती है Elastic, एक Body होती है Plastic, एक Body होती है Rigid Elastic Body उसे कहते हैं जिसके कोई वायतार है इसे हमने कीचा और जब ये छोड़ा तो ये वापस चला गया इस Property को कहते है Elasticity खिचने को नहीं, खिचके वापस जाने की Tendency Elasticity कहलाती है इसी Lesson में हम प्रूफ करेंगे Steel ज़्यादा Elastic होता है Rubber से Steel है न, Steel में ज़्यादा Property होती है जबकि खिचता तो Rubber है तो Elasticity हैने खिचना नहीं, खिचके वापस जाना तो Elastic body कौन सी body होती है विच रीगेन इस इनिशेल लेंथ वाल्यूमेंड शेप इस इनिशेल लेंथ वाल्यूमेंड शेप आफ्टर दे एक्स्टर्नल डिपॉर्मिंग पॉर्सेज एब बीन रिमूवट खिचने को Elasticity नहीं कहते है रियान रखना आफ्टर दे एक्स्टर्नल डिपॉर्मिंग पॉर्सेज एब बीन रिमूवट ठीक है फिर लिखो नो बोडी इस पर्फेक्टली इलास्टिक पर्फेक्ट इलास्टिक कोई नहीं है है ना ऐसी कोई बोडी ही नहीं है जिसको कीच के चोड़ें और वो हंड़ेट परसेंट लोट जाए हमेशा के लिए थोड़ी बड़ी हो जाएगी नो बोडी इस पर्फेक्टली इलास्टिक तो जब पर्फेक्टली इलास्टिक नहीं है तो किसकी बात करेंगे मोस्ट इलास्टिक बोडी की तो लिखो मोस्ट इलास्टिक बोडी इस कोड्स फाइबर एलास्टिक बोडी के बारे में आपको इतना आना चाहिए एलास्टिक बोडी हमने किसे कहा किसी ऐसी बोडी को जिसको जब हम कीचना चोड़ दें तो अपनी इनीशियल स्टेट पर आ जाए फिर हमने लिखा पर्फेक्ट इलास्टिक कोई नहीं है फिर हमने कह लिखा पर्फेक्ट इलास्टिक कोई नहीं है तो हम बात करेंगे मोस्ट इलास्टिक की तो मोस्ट इलास्टिक बोडी क्या कहलाएगी कोड्स फाइबर मोस्ट इलास्टिक बोडी क्या कहलाएगी विटा बोलेंगे कोड्स फाइबर clear है अगली heading डालेंगे plastic body plastic body उसे कहते हैं जो खिचके उतनी की उतनी रह जाए हमने खीचा body को बढ़ी वो और जब हमने छोड़ दिया तो वो वापस नहीं आना चाह रही जितनी बढ़ी थी उतनी ही बढ़ी रह गई ठेक है बटा which tends to remain plastic body किसे कहते है which tends to remain in its deformed state which tends to remain in its deformed state कि deformed state में ही रहना चाहते है even when the deforming force is removed और समने हटा लिया तो भी even when the deforming force is removed हमने deforming force को अटा लिया तो भी यह क्या है deformed state में ही रहना चाह रही है which tends to remain in its deformed state even when the deforming force is removed इसमें भी वह लिखो nobody is perfectly plastic पर्फेक्ट्ली प्लास्टिक पर्फेक्ट प्लास्टिक कोई नहीं है पर्फेक्ट प्लास्टिक कोई नहीं है तो हम किसकी बात करेंगे most plastic की तो most plastic body is पुट्टी, पुट्टी का नाम सुना है, एमसील टीवी पे एड़ देखा होगा एमसील की क्या खास बात रहती है, उसको जितना बड़ा करके जिपकादो वो उतने ही बड़ा हो जाता है तो most plastic body is putty और china clay सबसे ज़्यादा plastic body कौन है, putty और china clay तो plastic body किसे कहते हैं, जो deformed state में ही रहना चाहती है परफेक्ट plastic कोई नहीं है, सबसे ज़्यादा plastic कौन है, putty और china clay सबसे ज़्यादा plastic कौन है, बटा बोलेंगे, putty और china clay तीसरी और आकरी तरह की body लिखो, rigid body rigid body, rigid body ऐसी होती है, जो खिचे ही ना पहली body, elastic body क्या थी, किचके वापस चली गई थी plastic body क्या थी, किचके उतनी बड़ी रह गई थी rigid body क्या, जो खिचे ही ना rigid body किसे कहते हैं, जो खिचे ही ना तो लिखो बटा, rigid body is one rigid body is one which is not deformed which is not deformed rigid है, which is not deformed under the action of various forces अंडर the action of various forces rigid body is one which is not deformed under the action of various forces rigid body is one which is not deformed under the action of various forces, ठेके इस पर कितनी भी ताकत लगाएं ये deform ही नहीं होगी इसमें भी वही लिखो nobody is perfectly rigid nobody is perfectly rigid perfect rigid कोई नहीं है तो हम किसकी बात करेंगे most rigid body की most rigid body is class diamond etc क्या लिखा है rigid body is one which is non-deformed under the action of various forces उसके बात क्या लिखा perfect rigid कोई नहीं है तो most rigid कौन है glass, heera, etc glass, diamond, etc most rigid body कौन है बेटा बोलेंगे glass, diamond, etc rigid body कैसे कहते हैं जो कितनी भी ताकत लगा हैं deform ही नहीं हो तो फिर हमने कहले का perfect rigid कोई नहीं है तो फिर क्या होता है सबसे ज़्यादा rigid को अने heera, kaanch, etc तो पहली body क्या थी जो खिचके वापस चली गई थी वो elastic body दूसरी body क्या थी जो खिचके जितना आमने कहा रहा था उतनी ही रह गई थी वो क्या कहला ही plastic body और तीसरी body क्या है जो खिचे ही नहीं ऐसी body क्या कहलाती है rigid body ऐसी body क्या क्या कहलाती है rigid body बहुत ध्यान से notes बनाना 40-45 minutes में आपको पूरा lesson बताया जाएगा अगला लिखो stress and its types होता क्या है कोई body है इसे हम खीच रहें खीच रहें तो ये नीचे आएगी और जब इसे छोड़ देंगे तो ये उपर जाएगी तो सवाल उठता है नीचे क्यों आ रही थी ये body क्योंकि हम कीच रहे थे ऊपर क्यों जा रही है तो ये बना जाता है इसमें अंदर कुछ internal force आ गए है जो body को कीच के वापस ले जा रहे है ये force कहां काम कर रहे है ये force इतने area पर काम कर रहे है इस area को कहते है area of cross section ये जो force है internal force कहां काम कर रहे है इतने area पर काम कर रहे है तो इस area को क्या कहा जाता है area of cross section और जो internal force है उसे कहा जाता है restoring force तो restoring force upon area of cross section को क्या कहा जाता है stress stress को कैसे define किया restoring force force upon area नहीं लिखना है कौन सा force ये भी specify करना है कौन सा area वो भी specify करना है upon area of cross section इसको कहते है stress restoring force upon area of cross section restoring force upon area of cross section इसे कहते है stress तो stress का formula क्या हो जाएगा F upon है stress का formula क्या हो जाएगा पिटा बोलेंगे F upon है stress का formula क्या हो जाएगा पिटा बोलेंगे F upon है stress का formula क्या हो जाएगा पिटा बोलेंगे F upon है stress का formula क्या हो जाएगा F upon है MKS unit क्या हो जाएगी stress की Newton पर meter square CGS unit क्या हो जाएगी stress की Dine पर centimeter square Dimensions क्या हो जाएगी stress के Stress कहें के से रहा है force upon area को Force यहने क्या MLT minus 2 Area यहने क्या L square LCL cancel हो गया ML minus 1 T minus 2 Dimensions stress के क्या हो जाएगी पिटा बोलेंगे ML minus 1 T minus 2 MKS unit क्या हो जाएगी Newton पर meter square CGS unit क्या हो जाएगी 9 पर centimeter square Dimensions क्या हो जाएगी ML minus 1 T minus 2 Dimensions क्या हो जाएगी पिटा बोलेंगे ML minus 1 T minus 2 dimensions के आगए बिटा बोलेंगे ml-1 t-2 dimensions के आगए बिटा बोलेंगे ml-1 t-2 तो इस सारा का सारा same कैसे आ गया same as pressure इस सारा का सारा किसके जैसे आ गया pressure के जैसे आ गया इस सारा का सारा किसके जैसे आ गया pressure के जैसे आ गया उकुल में लाके क्या होता stress समझ में आया restoring force upon area of cross section formula क्या होता stress का f upon a mks unit क्या होती है newton per meter square dimensions क्या होते है 9 per centimeter square dimensions नहीं cgs unit dimensions क्या होते है ml minus 1 t minus 2 और ये सारा का सारा किसके जैसे होता है ये सारा का सारा किसके जैसे होता है ये सारा का सारा pressure के जैसे होता है अब हम लिख रहे हैं इसके types जितने हमारे मतलब के हैं उतना ही लिख रहे हैं किसी book में 2 दी हैं किसी book में 3 दी हैं किसी book में 4 दी हैं जरूरत किन-किन की पढ़ती है वो हमें लिखना है एक होता है longitudinal stress एक होता है longitudinal stress एक होता है compressive stress दूसरा क्या होता है दूसरे pencil लिखना हूँ बीच में compressive stress और एक होता है shear stress एक और क्या होता है बिटा पो लेंगे shear stress तो तीन तरह के stress होते हैं एक होता है longitudinal stress एक होता है compressive stress नाम सही समझ में आ रहा है और एक होता है shear stress longitudinal stress में क्या होता है body की length बढ़ती है किसी भी तार को हम खीचे और कुछ इस तरह से खीचें कि उसकी length बढ़े तो जो stress induce होगी वो क्या लाएगी longitudinal stress longitudinal stress में क्या होता है length of body increases in the direction of applied force longitudinal stress में क्या होता है length of body increases in the direction of applied force longitudinal stress में क्या होता है बेटा बोलेंगे length of body increases in the direction of applied force longitudinal stress में क्या होता है बिटा बोलेंगे length of body increases in the direction of applied force longitudinal stress में क्या होता है बिटा बोलेंगे length of body increases in the direction of applied force दूसरा compressive stress नाम में ही समझ में आ रहा है इसमें body को compress करेंगे under the action of deforming force under the action of deforming force नाम में ही समझ में आ रहा है बिटा deforming force लगा के body को compress करना है deforming force लगा के जैसे कोई body उसे compress कर रहा है और उसे चोड़ रहा है तो फिर वो उतनी बड़ी हो जा रही है तो यह stress कहलाती है compressive stress यह stress कहलाती है compressive stress अब आखरी आ गई shear stress shear stress में क्या करते है बटा यह कोई body है इसका यह वाला सेरा fix है A, B, C, D यह क्यूब है मान लो कोई इस पर हमने क्या किया ध्यान से सुनना tangential force लगाया इस पर हमने क्या किया ध्यान से सुनना तो C खशकके कहा आ जाएगा C डश पर और D खशकके क्या आ जाएगा D डश पर तो मुझे बता बोडी की लेंद बढ़ी या कम हूई ना बोडी की लेंद बढ़ी ना बोडी की लेंद कम हूई बलके body का shape change हुआ बलके body का क्या हुआ बेटा बो लेंगे shape change हुआ बलके body का क्या हुआ shape change हुआ इस angle को 5 से लिखा बलके body का क्या change हुआ shape change हुआ अब जो stress induce हो रही है वो कहलाती है shear stress अब जो stress induce हो रही है वो कहलाती है shear stress है ना खीच के छोड़ोगे तो भी body वापस जाएगी, compress करके छोड़ोगे तो भी body वापस जाएगी, shape change करके छोड़ोगे तो क्या होगा, तो भी body वापस जाएगी, अब लेकिन जो stress होगी वो क्या कहलाएगी, shear stress, यह लिख लो, when deforming force, थोड़ा सा ज्यादा लिखना है, वो सकता है आए नहीं, act tangentially over an area, कैसे लगाया, when the deforming force, act tangentially लिखो, तो क्या होगा, body gets sheared by a certain angle, body gets sheared by a certain angle, अब जो stress produce होगी, वो कहलाएगी, shearing stress, आगे है बटा ध्यान से, तो तीन तरह की stress होती है, मझे बताओ कौन-कौन सी, longitudinal, compressive, shear, longitudinal stress में body के length बढ़ती है, compressive stress में body को compress किया जाता है, shear stress में body का shape बदलता है, body particular angle से shear हो जाती है, इसमें जरूरी है कि force कैसा लगा है, tangential लगा है, इसमें जरूरी है कि force कैसा लगा है, बटा बो लेंगे, tangential लगा है, clear है, तो stress के types दियान से पढ़ लीजेगा अगला लिको strain strain क्या चीज होती है strain एक ratio होता है बटा जैसे हमने किसी तार को खीचा तो उसकी length कितनी बदली upon शुरू में कितनी थी क्या ratio निकालते हैं कितना change आ रहा है upon शुरू में चीज कितनी है इस ratio को कहते है strain किस ratio को कहते है कितना change आ रहा है upon शुरू में शुरू की length कि यह volume कितनी है यहने strain एक ratio होता है जिसमें हम क्या देखते है change in configuration of a body change in configuration of body upon initial configuration of body कितना change आ रहा है upon initial configuration of body क्या होता है strain equal to change in configuration of a body upon initial configuration of a body strain equal to क्या होता है change in configuration of a body upon initial configuration of a body strain equal to क्या होता है बिटा बोलेंगे change in configuration of a body upon initial configuration of a body तो क्योंकि यह एक ratio है इसके no units and dimensions रहते हैं इसकी कोई unit नहीं कोई dimensions नहीं no units and dimensions इसकी ना तो कोई unit होगी याद रखिएगा ना कोई dimension होगी इसकी ना तो कोई unit होगी याद रहेगा ना कोई dimension होगी तो क्या लिख रहे हैं upon शुरू में कितना था इस ratio को कहते हैं strain कितना change आया upon शुरू में body कितनी थी इस ratio को कहते हैं strain ये भी तीन तरह की होती है एक होती है longitudinal strain longitudinal strain का formula होता है delta L upon L कितनी length बदली upon शुरू में कितनी थी इसको कहते है longitudinal strain कितनी length बदली upon शुरू में कितनी length थी इसको कहते है longitudinal strain दूसरी होती है volumetric strain नाम से ही समझ में आ रहा है क्या करने वाले है volumetric strain होती है delta V upon V volumetric strain क्या होती है delta V upon V longitudinal strain क्या होता है delta L upon L volumetric strain क्या होता है delta V upon V और तीसरी होती है shear strain इसमें क्या करते हैं हम tangential force लगा कर body का shape change करते हैं तो shear strain तो ध्यान से सुनो shear strain shear angle के बराबर होती है ध्यान से देखिए इधर यह हमने इस angle को नाम दिया था 5 तो यह जो shear strain है यह इस angle के ही बराबर होती है shear strain इस angle के ही बराबर होती है shear strain इस angle के बराबर ही होती है याद रखिएगा shear strain shear angle के बराबर होती है तो यह तीन तरह की strain होती है बहुत ध्यान से देखिए longitudinal strain किसे कहा delta L upon L को volumetric strain किसे कहा delta V upon V को shear strain किसे कहा phi को shear strain किसके equal होती है shear angle के equal होती है shear strain किसके equal होती है shear strain shear angle के equal होती है longitudinal strain किसे कहा delta L upon L को volumetric strain किसे कहा delta V upon V को और shear strain किसे कहा phi को shear strain किसके equal होती है shear angle के equal होती है shear strain किसके equal होती है shear strain shear angle के equal होती है shear strain किसके equal होती है shear strain shear angle के equal होती है longitudinal strain del L by L volumetric strain del V by V shear strain 5 clear है आगे बढ़े रहे है अगली adding डालो hooks law जल्दी जल्दी बता रहा हूँ मैं हमने दो चीजें पढ़ी है stress और strain तो hookah law ये कहता है कि elastic limit के अंदर stress और strain proportional होती है एक limit तक stress और strain proportional होती है मतलब एक को बढ़ाएंगे तो दूसरा बढ़ेगा तो उस limit को कहते है elastic limit तो एक line का law है within elastic limit stress proportional to strain hookah law के कहता है within elastic limit बिल्कुल short में बता रहा हूँ stress proportional होता है strain के stress equal to क्या हो जाएगा कोई constant into strain stress upon strain क्या हो जाएगा constant तो constant को लिखते हैं E से constant को किस से लिखते हैं E से E को नाम देंगे तो side में graph भी बना लेंगे side में graph भी बना लेंगे इस axis पे मने strain ली इस axis पे मने stress ली तो एक limit तक graph सीधा आएगा उसके बाद त्यड़ा हो जाएगा तो उस limit को ही कह कहते है elastic limit उस limit को ही कह कहते हैं elastic limit उस limit को ही कह कहते है elastic limit E को नाम दो E कहलाता है any constant code modulus of elasticity of a material अब देखो stress की unit होती है strain की कोई unit नहीं होती तो जो modulus of elasticity है उसकी unit stress जैसी होगी और stress की कैसी होती है pressure के जैसी तो तीन लोगों के unit dimension same आगा है pressure, stress और modulus of elasticity modulus of elasticity का क्यों होगा same क्योंकि strain के तो होते नहीं है कुछ क्या लिखा E को क्या नाम दी है any constant code modulus of elasticity of a material अगे लिखो its units and dimensions are same its units and dimensions are same याद रखना as those of pressure और stress इसके unit dimension कैसे होंगे pressure या stress के जैसे इसके unit dimension कैसे होंगे pressure या stress के जैसे इसके unit dimensions कैसे होंगे pressure या stress के जैसे E को क्या नाम दी है modulus of elasticity of a material इसके unit dimension कैसे होंगे pressure या stress के जैसे E को क्या नाम दी है modulus of elasticity of a material इसके unit dimension कैसे होंगे pressure या stress के जैसे E को क्या कहा modulus of elasticity of a material इसके unit dimension कैसे होंगे बिटा बोलेंगे pressure या stress के जैसे याद रहेगा ये हो गया hooks law जो क्या कहता है stress proportionally strain के अब ध्यान से सुनना आगे की चीजे एक बार हम पहली वाली stress और पहली वाली strain लेंगे पहली वाली क्या मैंने types में जो लिखवाया उसमें पहली वाली पहली वाली stress और पहली वाली strain ले लो तो constant को लिखो y से फिर दूसरी वाली stress या दूसरी वाली strain ले लो तो constant को लिखो k से और फिर तीसरी वाली stress और तीसरी वाली strain ले लो तो constant को लिखो eta से सारे सवाल इसी पर बनते हैं अगली एटिंग डालना डिफरेंट एलास्टिक कॉंस्टेंट से नोक्स लोग बहुत ध्यान से एक स्लाइड में में बता दे रहा हूं पहली बार क्या करो मुई तीन चीज़े बनाएंगे हम पहली बार क्या करो लोंगी ट्यूडनल अपन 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 लो ट्रेस अफहलिड्र और लॉगिड्र में उपर चला जाएगा तो य का फार्मुलय बन गया कुल में लाके फ़ल अपनले ड्ल याद रखीएगा इम्पोर्टेन्ट फार्मुल में फ़लफवल अपनले ड्ल्टा या गया तो पहली वाली stress ली पहली वाली strain ली constant को लिखा y से तो y बराबर आगे f l upon a delta है y कहला आया youngs modulus of elasticity y क्या कहला आया youngs modulus of elasticity y क्या कहला आया youngs modulus of elasticity दूसरी बार क्या करो दूसरी वाली stress लो और दूसरी वाली strain लो मैं pen भी बदल देता हूँ जिससे अलग-अलग देखें दूसरी वाली stress compressive stress य दाय तो notes में देखना दूसरी वाली strain volumetric strain इनी पर सवाल बनते हैं ध्यान रखना तो constant को लिखा k से कौनसी stress कौनसी strain ली compressive stress upon क्या लिए बेटा volumetric strain तो constant को कैसे लिखा k से तो k का formula हो गया delta p into v upon delta v k को भी नाम देंगे क्या देई दीजिए k कहलाया bulk modulus of elasticity k कहलाया bulk modulus of elasticity k कहलाया bulk modulus of elasticity इसको अगर उल्टा कर दे हम तो compressibility निकलती है c o m p r e double s i compressibility इसको c से लिख रहा है हो आप तो compressibility याद रखो 1 by k होती है compressibility कैसे निकलती है bulk modulus को उल्टा करने पर जीट में question आएं ध्यान रखिएगा second के third अब आगए तीसरे case पर के का formula क्या गया delta p into v upon delta v के का formula क्या गया delta p into v upon delta v के कहलाया क्या bulk modulus of elasticity के कहलाया क्या bulk modulus of elasticity और इसको यदी में उल्टा कर दूँगा तो क्या निकलेगा compressibility इसको यदी में उल्टा कर दूँगा तो क्या निकलेगा compressibility इसको यदी में उल्टा कर दूँगा तो क्या निकलेगा पिटा बोलेंगे compressibility तीसरा बना रहा है अब शियर स्ट्रेस या शियरिंग स्ट्रेस जो भी लिख रहा हो तीसरा और आखरी अपन शियरिंग स्ट्रेंड तो कॉंस्टेंट को लिखते हैं इटा से इटा एन को बड़ा कर दो इटा बराबर हो जाएगा sharing stress याने f upon a sharing strain याने phi eta बराबर हो जाएगा f upon a phi sharing stress upon sharing strain sharing stress को किस से लिखा f upon a से sharing strain को काई से लिखा phi से equal to eta eta बराबर क्या होगे f upon a phi eta के लाया modulus of rigidity modulus of rigidity r i g i d i t y modulus of rigidity modulus of rigidity यह होते हैं ux law के तीनों case 99% सवाल ux law पे ही बनते हैं द्यान रखिएगा कभी इस पे कभी इस पे third case पे भी कम बनते हैं या तो bulk modulus का सवाल आया है neat में या young's modulus का आया है y का formula क्या होगे f upon a delta l k का formula क्या होगे delta p into v upon delta v compressibility किसे कहते है k के उल्टे को और shear stress upon shear strain क्या होगे eta eta बराबर क्या होगे f upon a phi य के इता क्या होगे बिटा बोलेंगे modulus of rigidity इटा क्या कहला है बेटा बोलेंगे modulus of rigidity इटा क्या कहला है बोलेंगे modulus of rigidity clear है अच्छे से clear है अच्छे से clear है चल यह आगे बढ़ते हैं वर्क अटन इन stretching of wire बहुत important concept हो क्या रहा है यह मेरे पास एक तार है इसको मैं खीच रहा हूँ इसको मैं खीच रहा हूँ तो मुझे काम करना पड़ेगा कितना चार फर्मूले होते हैं याद रखिए इसको elastic potential energy भी कहते हैं लिख दू हम जो काम करेंगे वो क्या होगा potential energy के warm में store हो जाएगा कभी कभी इसे elastic potential energy के नाम से भी आएगा तो work done in stretching of wire किसी तार को मैं खीचना चाह रहा हूँ खीचना चाह रहा हूँ के बुझे काम करना पड़ेगा कितना पहला फर्मूला हाफ f delta l दूसरा फर्मूला हाफ stress into strain into volume दीसरा फर्मूला हाफ strain square into y into volume चोथा और आखरी फर्मूला हाफ stress square upon y into volume ये चार फर्मूले होते हैं बेटा पहला फर्मूला क्या होता है half f delta l दूसरा क्या होता है half stress strain volume तीसरा क्या होता है half strain square into y into volume तीसरा क्या होता है half strain square into y into volume चोथा क्या होता है half stress square upon y into volume जल्दी से याद कीजिए पहला क्या है half f delta l दूसरा क्या है half stress strain volume तीसरा क्या है half strain square into y into volume चोथा क्या है half stress square upon y into volume चोथा क्या है half stress square upon y into volume चोथा क्या है half stress square upon y into volume पहला क्या है half stress strain half f delta l दूसरा क्या है half stress strain volume तीसरा क्या है half strain square into y into volume चौता क्या है half stress square upon y into volume अच्छा y का एक case ये भी याद रखिएगा जैसे दो अलग-अलग तार है दो अलग-अलग तार है अलग-अलग पैनों से बनाता हूँ और वो series में कुछ इस तरह से जुड़ें तो y net कितना ले लेंगे 2 y1 y2 याद रखना upon y1 plus y2 y net कितना ले लेंगे 2 y1 y2 upon y1 plus y2 और तार अगर ऐसे जुड़े हो एक तार ये है और एक तार ये है यहां हम लोड लटका रहे है तो इसका y कितना है y1 इसका कितना है y y2 तो y net होगा याद रखिएगा y1 plus y2 by 2 तो फिर y net कितना होगा बिटा बोलेंगे y1 plus y2 by 2 तो series में अगर तार जुड़े हो तो 2 y1 y2 upon y1 plus y2 तो parallel में अगर तार जुड़े हो तो y1 plus y2 by 2 full मिला के main target तो ये है वर्क के चार formula ध्यान रहेंगे चल आगे बढ़ते हैं stretching of a wire under its own weight stretching of a wire under its own weight stretching of a wire under its own weight होता क्या है बेटा कभी कभी तार मैंने लटका दिया ये तो ये अपने ही बज़न से आपने देखा होगा कोई rod रखते तो तेड़ी हो जाती है क्यों अपने ही weight के कारण है ना rod का weight कहां काम करता है नीचे कितना होता mg ये कोई तार है ये लटका हुआ है तो ये अपने ही weight से कुछ बढ़ जाएगा तार की length मान लेते है तो ये अपने ही weight से कुछ बढ़ जाएगा क्योंकि जो इसका weight है वो center पे काम करेगा कितना mg जो इसका weight है वो center पे काम करेगा mg हम नहीं खीच रहे ये अपने ही बज़न के कारण बढ़ जा रहा है सवाल उठता है कितना तो force का formula लगाए है mg mask की जगे लिखा density into volume into g mask को कैसे अटा सकते हैं force का formula mg mask को अटा दो mask की जगे लिखा density into volume into g volume को अटा दो area into length से area into length की जगे l by 2 लिखना है बस ये ध्यान रखो length by 2 के लिखना है जो weight है बेटा वो यहां काम करेगा ठीक बीच में weight कहां काम करेगा ठीक बीच में तो जब weight की बात करेंगे तो length कितनी लेंगे आधी weight कहां काम करेगा ठीक बीच में है न यहां काम करेगा यहां काम करेगा center of mass पे या center of gravity पे काम करेगा weight तो length कितनी लेंगे आधी बस अब कोई दिक्कत नहीं है y बराबर क्या होता f l upon a delta l मुझे delta l लेकालना है कितार कितना किचा यह हो जाएगा f l upon a y force f l upon a y f y upon a y नहीं f l upon a y force की जाएगे यह लेक दो rho a l y 2 और g दिख्राओ तो into l upon a y यह मैंने क्या कि यह force की जाएगे force की value डाली यह मैंने क्या कि यह force की जाएगे force की value डाली है ना यह force की जाएगे force की value डाली a से a cancel हो गया आ गया rho g l square by 2 y तार अपने ही वेजन के कारण इतना बढ़ जाता है rho g l square by 2 y कैसे आया देखो rho g l square by 2 y कैसे आया देखो इसका weight कहां काम करेंगा अतार का नीचे कितना mg mass की जेके कह लिखा density into volume into g volume की जेके कह लिखा area into आदी length आदी length क्यों क्योंकि weight जो है center पे काम करता है बस force की जेके force की value डाल के delta निकाला कितना आगे है rho g l square by 2 y कितना आगे है अपने ही बजन के कारेंट तार कितना बढ़ जाता है rho g l square by 2 y clear है आगे बढ़ते हैं अगली heading डालो poisons low अगली heading डालो poisons low होता क्या बेटा एक scientist थे poison उनने तार को कीचा तार की शुरू वाली length कितने मान लेते हैं L वो तार का शुरू वाला diameter कितना मान लेते हैं D अप तार खिचेगा तो तार की length बढ़ेगी विल्कुल ठीक बात length बढ़कर कितनी हो गयी L plus ded l length बढ़कर कितनी हो गई बटा बोलेंगे L plus ded l तो जब length बढ़ेगी ध्यान से सुनना, तो diameter कम होगी, तार पतला भी तो होता है, तो diameter घटकर कितना हो गया, d minus delta d, तो अभी तक scientist लोग सिर्फ length का बढ़ना देख रहे थे, इनने length के बढ़ने के साथ-साथ, diameter का कम होना भी देखा, इनने length के बढ़ने के साथ-साथ, diameter का कम होना भी देखा, एक इनोंने strain निका ली, lateral strain, कौन सी strain निका ली, lateral strain, lateral strain यहने change in diameter upon initial diameter, lateral strain किसे का इनोंने मुझे बताओ, change in diameter upon initial diameter, और दूसरी इनोंने निका ली, इसको change in radius by initial radius भी लिख सकते हैं, जो भी आपको लिखना हो, इसको भी lateral strain ही कहेंगे, दूसरा इनोंने निकाला, longitudinal strain, थोड़ा अलग ओके लेखूं, दूसरा इनोंने निकाला, longitudinal strain, longitudinal strain तो हम जानते हैं, delta L upon L, और फिर एक law दिया, कि lateral strain upon longitudinal strain हमेशा constant रहता है, lateral strain के से काया, delta D upon D को, longitudinal strain के से काया, delta L upon L को, law क्या दिया, lateral strain, upon longitudinal strain, यह हमेशा constant रहता है, law क्या दिया बेटा बोलेंगे, lateral strain, upon longitudinal strain, यह हमेशा constant रहता है, क्या हो जाएगा, delta D upon D, ऐसा लिख देता हूँ, upon delta L upon L, वो constant को लिखा सिक्मा से, सिक्मा क्या क्या बेटा है, पोईजेंस रेशो, सिक्मा क्या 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 बेटा है, पोईजेंस रेशो, दियान रखिएगा, इसकी theoretical limit याद रखिए, सिक्मा की, सिक्मा की theoretical limit याद रखिए, माइनस 1 to half, माइनस 1 से लेकर के 0.5, फिर इसकी practical limit याद रखिए, सिक्मा की, 0 to 0.5, फिर एक चीज और याद रखिए, for incompressible liquids, जो दपती नहीं है, liquids, for incompressible liquids, सिक्मा की value याद रखिए, 0.5, for incompressible substances, लेक दो, liquids नहीं, for incompressible substances, सिक्मा की value लेना है, 0.5, यह complete हुआ, आपका poison's law, बहुत द्यान से, बहुत बड़ा lesson है, द्यान से आपको करना है, क्या हुआ, lateral strain के से कहा, delta D upon D को, longitudinal strain के से कहा, delta L upon L को, तो poison का law क्या कहता है, lateral strain upon longitudinal strain equal to constant, तो क्या formula बना है, delta D upon D upon delta L upon L equal to sigma, sigma क्या क्या कहला है, poisons ratio, theoretical limit होती है, minus 1 to 0.5, practical limit होती है, 0 to 0.5, incompressible substances के लिए sigma होता है, 0.5, बहुत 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 ध्यान से notes बनाईएगा, आगे बढ़ लाएं, देखो हमारे पास कही सारे elastic constants आ गया है, सबसे पहले आ गया है y, y याने young's modulus of elasticity, फिर आ गया है k, k याने bulk modulus of elasticity, फिर आ गया है eta, eta याने modulus of rigidity, फिर आ गया है sigma, sigma याने poisons ratio, तो इन सारे elastic constants में कुछ ना कुछ relation होते हैं, heading के डाली है, relation between various elastic constants, पहला होता है y बराबर 2 eta, bracket में 1 plus sigma, अब सबका meaning पता होना चाहिए, दूसरा होता है y बराबर 3k, 1 minus 2 sigma, तीसरा होता है y बराबर, 9k eta अपॉन, eta प्लस 3k, चौता होता है sigma बराबर, 3k minus 2 eta अपॉन, 6k plus 2 eta, याद कीजिए, यह क्या है relation between, various elastic constants, पहला क्या है y बराबर 2 eta, bracket में 1 plus sigma, दूसरा क्या है y बराबर 3k, 1 minus 2 sigma, तीसरा क्या है y बराबर, 9k eta अपॉन, eta प्लस 3k, चौता क्या है sigma बराबर, 3k minus 2 eta अपॉन, 6k plus 2 eta, y क्या लाता है, young's modulus of elasticity, पता ही है यह तो, k क्या लाता है, bulk modulus of elasticity, d, यह न, यहां से notes बनाओ बिटा, कि लिखते लिखते याद हो जाए, eta क्या लाता है, modulus of elasticity, sigma क्या लाता है, poisons ratio, पहला क्या, y बराबर, 2 eta, bracket में 1 plus sigma, y बराबर, 3k, 1 minus 2 sigma, y बराबर, 9k, eta, अपॉन, eta, प्लस 3k, और, sigma बराबर, 3k, minus 2 eta, अपॉन, 6k, प्लस 2 eta, याद रहेगा, याद रहेगा, चल यह आगे बरते हैं, अगला लिखिए, stress strain diagram for ductile material, stress strain diagram for ductile material, ductile material यहने बेटा किसे कहते है, which can be drawn into thin wires, ductile materials which can be drawn into, into thin wires, जो शुरू में जहां तक graph straight आता है, जहां तक graph straight आता है, यह elastic region होता है, तो point A क्या कहलाता है, elastic limit कहलाता है, यह सब तो लिखा ही है, बुक की भाशा में, मैं लिख दे रहा हूं मैं, O A क्या कहलाता है, elastic region, और point A क्या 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 लाता है, elastic limit, पॉइंट ए क्या लाता है अच्छे से लिखो नोट्स बहुत पूचा जाता है ए ग्राफ भी ओ ए क्या क्या लाता है जो सीधा ग्राफ है लास्टिक रीजन वो पॉइंट ए क्या क्या लाता है लास्टिक लिमिट तो लिखो अप्टू पॉइंट ए अब टू पॉइंट है क्या होता है हुक्स लाइज ओवेड हुक्का लाइज लगता है that is stress is proportional to strain यह पहला पॉइंट लेखो ओए क्या क्या लाइज है elastic region तो पॉइंट है क्या क्या लाइज है elastic limit ओए क्या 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 लाइज है elastic region तो पॉइंट अ क्या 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 लाइज है elastic limit अब टू पॉइंट अ क्या होता है हुक्का लो लगता है याने क्या stress is proportional to strain होता है stress is proportional to strain होता है ठीक है बिटा अब यह थोड़ा सा graph मोड देना है इसा यह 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 बी कहलाता है पार्टली इलास्टिक पार्टली प्लास्टिक रीजन अबी कहलाता है पार्टली इलास्टिक पार्टली प्लास्टिक रीजन अबी कहलाता है पार्टली इलास्टिक पार्टली प्लास्टिक रीजन यह भी क्या कहलाता है पार्टी लास्टिक ब्लास्टी प्लास्टिक रीजन आगे लिखो इन दिस रीजन stress is no more proportional to strain इस रीजन में क्या होता है stress strain के proportional नहीं रहती है तब ही graph थोड़ा सा मुड़ गया है इस रीजन में कम ताकत लगा कर तार को ज़्यादा कीचा जा सकता है इसे शुरू में खीचने में दिक्कत आएगी एक बार ये खीचने लगे फिर ये असानी से किस्ता रहेगा तो इस रीजन में यही हो रहा है कम ताकत लगा कर भी आप तार को खीच सकते हो BC क्या कहलाता है Plastic region BC क्या कहलाता है Plastic region इस region की क्या खास बात होती है It shows more strain Strain ज़्यादा मिलती है तार ज़्यादा खिसता है With little or no stress With little or no stress It shows more strain With little or no stress BC region में घुज गए तो क्या होगा कम ताकत लगा कर आप तार को ज़्यादा खीच सकते हो BC region में घुज गए तो क्या होगा कम ताकत लगा कर आप तार को ज़्यादा खीच सकते हो Clear है बड़ा So C कहलाता है lower yield stress point यह सब फाल्तू के point है C कहलाया लिख लेते हैं चलो Lower yield stress point Point C कहलाता है यह फाल्तू की चीज़े है Bookish language Lower yield stress point हाँ बड़ा अगर हम C तक पहुँच गए तो अब हम समझ गए कि तार टक्टाइल है अभी यह नहीं टूटे का बहुत देर तक तो हमने क्या किया फिर से ताकत बढ़ाई फिर से हमने ताकत बढ़ाई तो हमने पतले पतले तार मिलने लगे फिर से हमने ताकत बढ़ाई तो पतले पतले तार मिलने लगे तो जो maximum stress हमने apply की वो कहलाती है ultimate stress point फिर हमने थोड़ा सा ताकत कम की क्यों? क्योंकि तार जब किसता है तो फिर ताकत कम करने पे भी किसता है और ultimately E पर आकर तार तूट गया और ultimately E पर आकर तार तूट गया पंच पर पॉइंट लेको On increasing stress beyond C The wire becomes Thinner and thinner in diameter Wire पतला पतला होने लगा बिटा The wire becomes thinner and thinner in diameter ठीक है तो D क्या लाया क्या Ultimate stress point Maximum stress जो है और E क्या लाया fracture point E पर आकर तार तूट गया तो क्या लिखा The wire becomes thinner and thinner in diameter तो D point क्या लाया Ultimate stress point E क्या क्या लाया Breaking point E पर आकर तार तूट गया E पर आकर तार तूट गया तो डक्टाइल का ग्राफ ऐसा आता है बहुत द्यान से देखिएगा मैंने काफी समझाने की कोशिश की है शुरुआत में क्या हो रहा है Elastic region है Point E क्या क्या हो रहा है Elastic limit इसके बाद यह है Partly elastic Partly plastic region यह है plastic region इसमें कम ताकत लगा कर आप ज़्यादा stress प्रोड्यूस कर सकते हो C के बाद आपने दाकत बढ़ाई तो तारा क्या होने लगा पतला होने लगा और ultimately E पर आकर तार तूट गया जो आपने maximum stress लगाई वो कहलाई ultimate stress point जो आपने maximum stress लगाई वो कहलाई ultimate stress point के के बिड़ा अब अगर यही तार अगर brittle होता तो यह elastic limit को cross करते साथ ही तूट जाता फिर brittle याने क्या जैसे chalk bit है brittle मतलब जो खिचे जादा ना खिचे तूट जाए तो brittle substances का graph में बनाने में क्या होगा elastic limit हम जैसे close cross करेंगे हमें fracture point में लेगा द्यान रखना यही graph अगर अपने brittle के लिए केचा होता तो क्या होता fracture point is close to elastic region या close to elastic limit brittle में क्या होता है main point याज रखना कि जो fracture point है close to elastic limit होता है और एक होते है बटा elastomers elastomers जैसे rubber rubber की क्या खास बात होती है कम ताकत लगा कर हम इसे ज़्यादा खीन सकते है तो यह elastomers होते है तो जिसमें ऐसा कोई graph जिसमें यह दिख रहा हो कि कम ताकत लगा कर हम ज़्यादा strain produce कर रहे है वो निश्चित ही elastomers का graph होगा elastomers कैसे कहते है more strain can be produced with little stress ठीक है बटना elastomers यहने कोई आपको ऐसा graph देखे जिसमें आप कम ताकत लगा रहे है और strain ज़्यादा produce हो रही है तो वो elastomers का graph होगा कोई ऐसा graph आपको देखे जिसमें कम ताकत लगा कर ज़्यादा strain produce की जा रही है तो वो किसका graph होगा बिटा बोलेंगे elastomers का graph होगा कोई graph अगर आपको ऐसा देखे जिसमें कम ताकत लगा कर ज़्यादा stress produce हो रही है तो वो graph किसका होगा बिटा बोलेंगे elastomers का होगा अगला वोई बिटा मैंने आपको समझाया था कि कोई beam है वो अपने ही weight के current थोड़ी deflect हो जाती है है ना कोई lowe की rod को आप ऐसे जमा दो lowe की beam को तो थोड़ी दिनों बाद देखोगे कि वो अपने ही वजन से थोड़ा जुग गई कितना जुग गई मान लो delta कितना जुग गई मान लो delta तो इसका एक फर्मूला होता है याज रखना delta बराबर होता है wl cube by 4ybd cube w यहने वही weight l यहने length y यहने yanks modulus b यहने breadth d यहने depth कितना आता है beam में deflection wl cube by 4ybd cube कितना आता है deflection beam में wl cube by 4ybd cube है ना w यहने क्या weight है symbol के मतलब पते होने चाहिए l यहने length है beam की y यहने yanks modulus b यहने breadth d यहने depth किसी beam में कितना deflection आ जाता है अपने ही वजन के कारण wl cube by 4ybd cube किसी beam में कितना deflection आ जाता है अपने ही weight के current wl cube by 4ybd cube clear है temperature temperature टेंप्रेचर बढ़ाएंगे तो elasticity कम होगी दूसरा है impurity तो increase करती है impurity मिलाने से elasticity increases with the addition of impurities impurity impurity मिलाने पर elasticity बढ़ती है elasticity increases with the addition of impurities यह होगया factors affecting elasticity दियान रखिएगा temperature बढ़ाएंगे तो elasticity कम होगी और impurity में क्या होगा elasticity बढ़ेगी impurity मिलाने पर elasticity impurity मिलाने पर बढ़ेगी clear है मेरे हिसाब से complete हूँ आप हाँ तो यह आपका elasticity one shot में समझे कतम हुआ एक दिन में आपका elasticity कतम हुआ है clear है बहुत ध्यान से इसे कीजिएगा क्या क्या पढ़ना है याद रहेगा elastic body plastic body rigid body stress पढ़ना है strain पढ़ना है hooks law पढ़ना है hooks law के तीनों cases पढ़ना है तार को कीचने में किया गया काम पढ़ना है तार अपने ही वजन से कितना किज जाता है पढ़ना है poison's law पढ़ना है जो various constant से उनमें relation पढ़ना है ठीक है beam में कितना deflection होता है वो पढ़ना है factors affecting elasticity पढ़ना है तो यह सब आप बहुत ध्यान से कीजेगा maximum चीजें आपको एक ही बार में बता दी गई है चलिए मिलते हैं next lecture में good bye